आज का पाठ है Yuva Kranti ke sholey और इसे मधुकांत जी ने लिखा है। मधुकांत जिनका मूल नाम अनूप बंसल है। इस पाठ का परिचय हम देखते हैं क्या है। भारतवर्ष आज़ादी के बाद आधुनिकता से उत्तर आधुनिकता की ओर बढ़ रहा था। मतलब मॉडर्न तो है ही, अब अल्ट्रा मॉडर्न होते जा रहे हैं लोग। और इस आधुनिकता के चकाचौंध में मनुष्य ने प्रकृति को ही दांव पर लगा दिया है, अर्थात प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहा है। उसने जंगल काटने शुरू कर दिए हैं, अपनी सुविधाओं के लिए प्रकृति का मनमाना उपयोग करना शुरू कर दिया है। और साथ ही साथ मनुष्यता, जो मानवीय गुण होते हैं, दया, परोपकार आदि के, वो भी उसमें कम हो गए हैं, उनसे भी किनारा कर लिया है। कई अपराध करके स्वीकार करने में वह हिचकिचाता है, मानता नहीं है कि उसने गलती की है। और इस तरह से वे कह रहे हैं कि मनुष्य पर्यावरण को भी नष्ट कर रहा है। आगे वे बताते हैं कि अंधविश्वासों में किस तरह से जीते हुए वह आबादी को बढ़ाते हैं और फिर कहते हैं कि गांव और शहरों में ये प्रवृत्तियां दिखाई दे रही हैं, कम नहीं हुई आधुनिकता के बाद भी। और लेखक ने छोटे-छोटे प्रसंगों के आधार पर पाठकों को चेतावनी दी है और इस तरह की समस्याओं को सामने लाकर उन्हें चेताया है कि आज भी हमारे समाज में इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं और भविष्य के आदर्श भारत की छवि दिखाई है। और अगर सभी जो भी इस तरह की गलतियां करते हैं वे अपनी गलतियों को सुधार लें, समय रहते सुधार लें, तो एक आदर्श भारत की स्थापना हो सकती है। तो लेखक इसी तरह के एक आदर्श भारत की छवियां दिखाना चाहते हैं। पहले वे बताएंगे कि किस तरह से समस्या आई और उन्होंने सुलझाया। यह पूरी जो पूरा जो पाठ है, यह पूरा पाठ एक एकांकी के रूप में है और इसमें जो पात्र हैं, मुख्य पात्र है सरपंच, जो पंचायत का मुखिया होता है। गांव में सरपंच की बहुत बड़ी भूमिका होती है, सब उसकी बात मानते हैं। किसी भी तरह के जो मामले होते हैं आपसी सहमति से नहीं सुलझा पा रहे तो फिर पंचायत में मामले जाते हैं और वहाँ सरपंच के फैसले को सब मानते हैं। तो सरपंच का एक नौकर है शाम्बा और दूसरा है कालिया। और जो यहाँ पर दोषी लाए गए हैं उनमें एक लकड़हारा है जिसका नाम है भोला राम और दूसरे का नाम है बदलू राम जो अनपढ़ चौधरी है, और तीसरा है कंजूस सेठ जिसका नाम है किरोड़ीमल। और सेवक का तो मैंने बता ही दिया। और उसके बाद आखिर में ये लेके आते हैं जो दोषी है उसे उसका नाम है सरदार गुरचरण सिंह और वह ड्राइवरी का काम करता है। तो पाठ के शुरू में दिखाया है कि किस तरह से सरपंच दाखिल होता है ठक ठक जूतों की भारी आवाज़ के साथ। तो इस तरह से उसका आना दर्शाता है कि उसकी अपनी जो प्रभावशाली जो उसकी छवि है गांव में, या उसका अपना जो प्रभावशाली व्यक्तित्व है, उसको यह दर्शाता है कि किस तरह से वो इस तरह से चाल चलते हुए अपनी उपस्थिति को दर्ज कराते हुए प्रवेश कर रहा है। फिर सरपंच आवाज़ लगाता है अपने नौकर को कि भाई अब जो तुम आदमी लाए हो हमारी पेशी में, उनको प्रस्तुत करो, उनको लेके आओ एक एक करके। तो वो कहते हैं मैं तीन आदमी लाया हूँ, और फिर एक एक करके उनको बुलाया जाता है। तो पहला आदमी जो आता है सरपंच के सामने, उसके लिए श्यामा बताता है कि यह घने जंगलों में चोरी से पेड़ काटता है और पेड़ों को काट कर चोरी से बेचता है। फिर सरपंच कहता है अच्छा ये काला बाजारी करता है, ब्लैक मार्केटिंग करता है, और वो भी पेड़ों को काट के, जबकि पेड़ तो हमें इतने लाभ देते हैं, पेड़ तो बहुत ज़रूरी हैं मनुष्य के लिए, तो क्या तुम जानते नहीं पेड़ों से कितना लाभ मिलता है हमें। भोलाराम को समझाता है। तो भोलाराम कहता है हमने थोड़े से ही तो पेड़ काटे हैं। वो अपना एक्सक्यूज़ देता है, अपनी बात कहता है कि इस बार मुझे माफ़ कर दो और मैं आपको एक बहुत अच्छा सा तोहफ़ा भी दूंगा, और इस बार माफ़ कर दो, आगे से गलती नहीं करूँगा। इसकी ये बात सुन के सरपंच को और गुस्सा आ जाता है कि भी तुम मुझे रिश्वत दे रहे हो, ब्राइब कर रहे हो, और खुद तो पाप का धंधा कर रहे हो और हमें भी मिला रहे हो। तो फिर वो कहते हैं कि श्यामा इसको सज़ा सुनाओ, कोई माफ़ी वाफ़ी नहीं, बल्कि तो रिश्वत भी दे रहा है, इसको सज़ा दो। फिर वो श्यामा सज़ा सुनाता है कि इस पेड़ काटने वाले को यह सज़ा मिलती है कि पूरे जीवन भर में उसे एक सौ पेड़ लगाने हैं और उनकी देखभाल भी करनी है, और अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो पेड़ काटने वाले का पेट काट दिया जाएगा। भोला राम कहता है ठीक है, मंजूर है, मैं मंजूर है का मतलब वो अब लगाएगा पूरे जीवन भर एक सौ पेड़ लगा के उनकी देखभाल करेगा। बात एक ये ख़त्म हो गया प्रसंग। अब फिर से इसके आगे दिखाते हैं दूसरा दृश्य, उसमें बदलू राम को लाया जाता है। बदलू राम गांव का चौधरी है और सौ बीघे की खेती है उसकी, सौ बीघे अच्छे काफ़ी मायने रखता है। फिर वो कहता है, जब सरपंच पूछता है तुम क्या काम करते हो, तो वो कहता है कि भाई हमारा तो खेती का काम है, पूरा कुनबा हमारा पूरा ख़ानदान खेती ही करता है, और बच्चे भी, घरवाली भी, मतलब वाइफ भी, सभी खेती करती हैं। तो और जो भैंस है हमारे घर में और उन्हीं का काम, चार भैंस हैं, उन्हीं का काम ख़त्म नहीं होता और क्या काम करेंगे, है ना, इतना काम है हमारे पास। फिर सरपंच कहता है कि अरे भाई ये ठीक ठाक ही लग रहा है, श्यामा इसका कसूर क्या है? श्यामा बताता है कि ये गांव का जो चौधरी है अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजता और हमारी सरकार ने जबकि मुफ्त में सबको पढ़ाने की व्यवस्था की है और अब स्कूल को भेज कर स्कूल नहीं भेजता बच्चों को तो यह भी एक अपराध है, इसलिए इसको मैं अपराधी के रूप में सामने लाया हूँ। सरपंच बोलता है अच्छा ओहो, ये तो भाई अच्छी बात नहीं है, तो क्यों रे चौधरी ऐसा करते हो? तो बदलू राम कहता है हाँ भाई हमें तो मालूम नहीं था कि पढ़ाई लिखाई मुफ्त में मिलती है, है ना। और उसने कहा कि हमने नहीं जानते कि हमें नहीं मालूम था कि भाई बच्चों को स्कूल नहीं भेजो तो सज़ा मिलेगी, ये अपराध है। तो इस तरह से आगे वो कहता है कि हाँ हाँ अब हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, बहुत पढ़ाएंगे और रोज़ स्कूल भेजेंगे। तो सरपंच कहता है शाबाश चौधरी शाबाश, ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत जल्दी मान गए तो मेरी बात समझ में आ गई, भाई पढ़ाई लिखाई ज़रूरी है, शिक्षा सभी का अधिकार है, शिक्षा पाना और शिक्षा पर सभी का समान अधिकार है। तो ये सरकारें अपनी तरफ से प्रयास कर रही हैं ताकि सभी साक्षर हो सकें। तो पहले उन्होंने पर्यावरण की सुरक्षा का मुद्दा लिया था, अब इस दूसरे प्रसंग में साक्षरता के लिए प्रयासों का, प्रयासों की बात कही है। तो इस तरह से बदलू राम अब पढ़ाई लिखाई के लिए राज़ी हो गया कि बच्चों को भेज दिया करेगा। और बदलू राम आगे पूछता है कि सरपंच जी, मैं जब लोगों को अखबार पढ़ते देखता हूँ तो मेरा भी दिल करता है कि मैं भी पढ़ाई करूँ। तो सरपंच बताता है कि देखो बहुत अच्छी बात है, तुम भी पढ़ो, क्योंकि सरकार ने प्रौढ़ शिक्षा केंद्र यानी जो एडल्ट एजुकेशन है उसके केंद्र भी खोल रखे हैं और गांव की धर्मशाला में भी एक केंद्र चल रहा है, तुम वहाँ जाकर बात कर लेना। कहने का अर्थ है कि लोग आज भी इस बात को जानते नहीं हैं, गांव में रहते हैं लेकिन उनको इतनी जानकारी नहीं है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जानकारी को फैलाया जाए ताकि लोगों को पता चले कि उन्हें ऐसी सुविधाएं भी मिल रही हैं, जैसे कि मुफ्त शिक्षा या मुफ्त चिकित्सा सेवा, इस तरह की सुविधाओं के बारे में उन्हें जानकारी देनी चाहिए। तो इस तरह से बदलू राम को पता चला कि वह भी पढ़ाई लिखाई कर सकता है, बच्चों को तो पढ़ाई लिखाई के लिए भेजेगा ही अब स्कूल, खुद भी पढ़ सकता है। तो यह इस प्रसंग के द्वारा यह बताया गया कि हमारी सरकार भी साक्षरता के लिए बहुत प्रयास कर रही है और गांव देहातों में मुफ्त शिक्षा दी जा रही है, प्रौढ़ शिक्षा केंद्र खोले जा रहे हैं। अब देखते हैं आगे। उसके बाद बदलू राम चला जाता है। तीसरा प्रसंग देखते हैं। तो शांबा जो है वह तीसरे व्यक्ति को लेके आता है और किरोड़ीमल इनका नाम है।
अब वो कह रहा है कि मेरा नाम किरो-, किरोड़ीमल है और हम ख़ानदानी सर्राफ हैं। सर्राफ में ज्वेलर्स, जो सोने चांदी के गहने वगैरह बनाने का उसका काम करते हैं, ज्वेलर्स। फिर कहते हैं हमारा तो भाई ईमानदारी का धंधा है और आपको कोई गहना वहना बनवाना हो, घर जैसी बात है, आप बस मुझे ऑर्डर दो, मैं बनवा कर ले आऊँगा। सरपंच कहता है ये भी एक तरह से तो उसको वो ही दे रहा है, ब्राइब ही कर रहा है ना। तो वो कहता है कि बहुत ज़बान चलाता है और बताओ शांबा कि इसका क्या कसूर है। तो शांबा फिर बताता है कि इसने जो है ये कंजूस है, साथ ही साथ लालची भी है, क्योंकि इसने अपनी लड़की की शादी में लड़की वालों से दो लाख का दहेज मांगा और लड़के वाले इतना रुपए नहीं इकट्ठा कर पाए, तो इसने शाद उनकी शादी नहीं होने दी और लड़की वालों का अपमान भी किया, बारात को भी वापस ले आया, तो यह इसका अपराध है। सरपंच को सुनकर अच्छा नहीं लगा। उसने कहा कि अरे तुम तो बहुत कंजूस हो, पैसों से बहुत याराना लगता है तुम्हारा। तो किरोड़ीमल अपनी सफाई देता है, कहता है कि भाई हमारा कोई दोष नहीं है इसमें, हमारी कोई गलती नहीं है, हमने तो कोई कुछ भी नहीं मांगा था लड़की वालों से। वो वो और हिचकिचाने लगता है। यहाँ पर ये अपना अपराध स्वीकार नहीं कर रहा। यहाँ इस प्रसंग में ये बताने की कोशिश कर रहा है लेखक कि दहेज प्रथा एक बुराई है, सामाजिक अपराध है। तो यहाँ इस बात की जागरूकता कराने का प्रयास कर रहा है लेखक। तो किरोड़ीमल तो इस बात को मानने से इनकार कर रहा है, तो सरपंच समझ जाता है, हिचकिचा रहा है, यानी बात इसने गलती तो की है। फिर वो कहता है वो वो क्या होता है, तुमने नहीं तो किसने मांगा। फिर किरोड़ीमल कहता है कि भाई वो मेरे लड़के की जो माँ है उसी के बाद से, उसी के मुंह से कहीं निकल गया होगा, ये उसने मांगा होगा, और अब भाई इस बार तो मुझे छोड़ दो, ऐसा कहता है। फिर सरपंच कहता है अच्छा चल इसको सामा, तो इसको शामा इसको सज़ा सुना दे, नहीं तो इसका पेट यहीं पर फट जाएगा। मतलब ये यहाँ पे बोलता रहेगा, ये जाएगा नहीं। तो बहुत बोल रहा था, वो मान ही नहीं रहा था बात को। तो शांबा ने कहा कि अच्छा इसकी सज़ा बता देता हूँ, और उसने कहा कि भाई उसी लड़की से जाकर अपने लड़के की शादी करो और कम खर्चे में करो, और अपनी समधी से जो लड़की के पिताजी हैं उससे भी माफ़ी मांगो, और, और अगर ऐसा नहीं किया तो जितने रुपए दहेज मिलेगा उतने ही कोड़े इसकी मोटी तोंद पर लगाए जाएं। कहने का अर्थ है कि अब उसे बिना दहेज के उसी लड़की से माफ़ी मांगकर अपने बेटे की शादी करनी होगी, यह उसकी सज़ा है।
किरोड़ीमल कहता है हाँ हाँ भाई मुझे तो मंजूर है हुजूर। अब ये किस्सा ख़त्म। तो पहले किस्से में पर्यावरण की सुरक्षा संबंधी बात कही, दूसरे में साक्षरता का प्रसार करने की बात कही और तीसरे में अब दहेज प्रथा की बात कर रहे हैं कि दहेज प्रथा एक सामाजिक बुराई है, इसे दूर करना चाहिए। सही दहेज लेना और देना दोनों ही अपराध हैं। अब आगे जो चौथा प्रसंग है, अब कालिया ओ कालिया आवाज़ देता है, शाम्बा की बात नहीं, अब कालिया आएगा। कालिया जो है वो लेके आता है गुरचरण को, जो सिख है, सरदार जी हैं, अमृतसर के रहने वाले हैं। और तो वो कहता है कि काम क्या करते हो? तो गुरचरण बताता है कि मैं तो मोटर चलाता हूँ, ड्राइवरी का काम है। कितना कमाते हो? सरपंच ने पूछा। गुरचरण ने बताया कि भी चार हज़ार रुपये महीने मिलते हैं। सरपंच ने पूछा कितने बच्चे हैं तुम्हारे? फिर वो कहता है कि जी मेरे तो सात बच्चे हैं और दो लड़के और पांच लड़कियां। और फिर एक ख़ास बात भी बताता है कि दो लड़कियों को उसने उस उनके जन्म से पहले ही मार दिया, यानी कन्या भ्रूण हत्या, जो जन्म से पहले ही जांच करके पता करवा लेते हैं लोग और एबॉर्शन करवा देते हैं। तो इस तरह से उसने कन्या भ्रूण हत्या की। और सरपंच कहता है भाई एक आदमी और सात बच्चे, पहली बात तो यही बहुत गलत बात है, और एक आदमी के साथ तो एक ही बच्चा होना चाहिए, क्योंकि हमारी तो आबादी इतनी बढ़ रही है, भारत की तो जनसंख्या बहुत ही ज़्यादा है और जनसंख्या पर कंट्रोल ज़रूरी है, नियंत्रण ज़रूरी है। तो यहाँ जनसंख्या नियंत्रण के साथ साथ कन्या भ्रूण हत्या एक अपराध है, यह बात भी बताने की कोशिश लेखक कर रहा है। तो सरपंच कहते हैं एक आदमी और सात बच्चे, ये तो बहुत गलत बात है और एक तुम्हें जो है नियंत्रण रखना चाहिए था। और फिर गुरचरण कहता है हाँ भाई मुझसे तो गलती हो गई और मैं भी बहुत अब पछताता हूँ और अब हम समझ गए हैं और परिवार नियोजन पर, फैमिली प्लानिंग पर पूरा अमल करेंगे, यानी उसको हम मानेंगे। सरपंच कहते हैं ठीक है, तुमने केवल गलती नहीं बल्कि एक पाप भी किया है, वो है कन्या भ्रूण हत्या का, जो सबसे बड़ा पाप है। फिर भी कालिया इसे ज़रा खबरदार कर दो, मतलब इसे चेतावनी दे दो। तो फिर कालिया उसको सुनाता है कि इसको खबरदार किया जाता है कि जीवन में और बच्चे ना लाए जाएं, मतलब उसे फैमिली प्लानिंग कर लेनी चाहिए और सभी बच्चे जो उसके साथ बच्चे हैं उनको पढ़ाए लिखाए, और जो कन्या भ्रूण हत्या का पाप इसने किया है, लड़कियों को जन्म से पहले मार देने का पाप जो किया है, उसकी सज़ा इसे भगवान ही देंगे। सरपंच कहते हैं बहुत अच्छी सज़ा सुनाई तूने कालिया। और इस तरह से गुरुचरण भी कहता है मुझे तो मंजूर है साहब, आपकी हर बात, आपका हर फैसला, आपकी सज़ा, और हम अब लड़कियों की इज्जत करेंगे, मान करेंगे।
अब वो कहते हैं अच्छा अब कोई और बचा है? वो कहते हैं नहीं, अब कोई और नहीं बचा, गुरुचरण भी चला जाता है। तो यहाँ उन्होंने दो समस्याओं को सामने रखा है, एक कन्या भ्रूण हत्या, दूसरी आबादी की बढ़ने की समस्या, जिसे परिवार नियोजन द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है, नियंत्रण किया जा सकता है। अब सरपंच कहते हैं हम बहुत थक गए, तेरा वो गाना बहुत अच्छा लगता है, सुना। तो कालिया फिर गाना सुनाता है। कालिया ने जो चार पंक्तियाँ यहाँ सुनाई हैं उसमें यही सारे संदेश हैं। आज का नारा सबका नारा, मिलजुल कर घर घर पहुँचाओ, दहेज ना लो बच्चे दो हो। मतलब दहेज लेना देना जुर्म है, ये हमें पता होना चाहिए, इसलिए दहेज नहीं लेना चाहिए और दो ही बच्चे होने चाहिए। करो सफाई पेड़, स्वच्छता अभियान की बात भी यहाँ कर दी कि सफाई अपने आसपास रखो और उस पर ध्यान दो, पेड़ लगाओ, वृक्षारोपण करो और सारे जन को करो साक्षर, और साक्षर सब सब पढ़े लिखे हों, ऐसा हमें अपने आसपास देखना है कि कोई भी बिना पढ़े लिखे ना रह जाए और सब साक्षर होने चाहिए। लिटरेसी के लिए उन्होंने स्ट्रेस किया है। कन्या भ्रूण हत्या को मिटाओ, कन्या भ्रूण हत्या यह लड़कियों को जन्म से पहले मार देने की बात अब नहीं होनी चाहिए। हम सब एक हैं, आज का यही संदेश। और इन चार पंक्तियों में उन्होंने पूरे पाठ का सार भी बता दिया। जो जो संदेश इस पाठ के ज़रिए उन्होंने देने चाहे थे वे सब इन चार पंक्तियों में बता दिए। तो यह था पाठ Yuva Kranti ke sholey.